हेलो फ्रेंड्स इस चारुजय वेलकम पो डीपीस्टी रावर्स तो बात करेंगे आज हम डेविलपिंग अडेस्टांडिक अफ़ इन चेड्रिन जो आपकी डीपीस्टी सब्चेक्ट है उसका मैंने टॉपिक उड़ाया है कॉंप्रेंसिल राइंड प्रॉसस बेस्ट असेस साथ आपनी पीस्टी एक्जामस आने वाले की और आपका फर्स एक्जाम इंवार्मेंट का तो जो चाहते हैं वेडियो जाते हैं या फिर एक्जाम से रहे टिप्स जाना चाहते हैं तो मेरे चानल पर एक प्रेलिस्ट है All About Exam करके आप उस पर देख सकते हैं मैंने वीडियो अप्लोट कर दी है जिनों नहीं नहीं देखी तो स्टार करते हैं हों comprehensive and process based assessment comprehensive मतला भी क्या होता है everything means हर तरह की चीज एक चीज में आना उसको बहते हैं comprehensive assessment it is an integral part of education यह बहुत important part होता है education का यह एक ऐसा टूल है जो allow करता है teacher को कि वो बच्चे को assess करें बीज जज करें देखें कि वो कितना पढ़ रहा है उसकी overall understanding उसको curriculum के understanding कितनी ही हो रही है साथ-साथ बच्चों को boost करता है उनकी learning को जैसे कि teachers अपनी strategies में improvement लेकर रख लाती है जैसे बच्चों के बारे में पता चलता है उनकी understanding पार चलती है comprehensive assessment इस सब चीजों में बहुत जादा help करता है इसके अरगा next multiple strategies comprehensive assessment में multiple strategies होती है it includes at least three types of assessment यानि formative, summative and interim यह तीनों assessment को मिलाकर comprehensive assessment बोला जाता है फिर इसके benefits क्या है कि बच्चों की पढ़ाई को बढ़ाता है साथ साथ बच्चों की progress को monitor करता है बच्चों को support देता है classroom में और बच्चों का अलाव करता है classroom में कि बच्चे अच्छे पढ़ाई करें तो यह ता हमारा comprehensive assessment अब मैं बात करूं process-based assessment तो process-based assessment मैंने इसले लिखा क्योंकि as such इसमें कुछ इतना important नहीं है ना इसमें लिखने वाला content इतना है तो और यह paper में इतना नहीं आता तो process-based नाम से ही पता चल रहा है बच्चे ने कोई work किया बच्चे ने कोई assignment किया बच्चे ने कोई project किया तो यह सारे process हो रहे है teacher ने बच्चे को वही वही पे उसकी according उसको assess कर दिया that is process-based assessment मतलब मेनी teacher ने मुझे एक work दिया मैंने वो submit कर गया teacher ने at a time marks रगा दियो और मुझे marks मिल गए लेकिन comprehensive assessment में क्या होता है formative, summative or in time के तीनों के मिलाकर मुझे marks मिलेंगे तो यह difference होता है हमारा comprehensive and process-based assessment में इसके अलावा आप चाहिए तो इसका एक बास फिरिशा के सकते हैं और अगर आपको इसमें कही problem आती है आप comment box से बता सकते हैं और अगर आपको इस वीडियो अच्छी लगी हो तो like, share and subscribe करना ना भूले